हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कशन करेंगे operating system के लेक्चर नंबर 17 में Semaphore. Semaphore एक वेरिएबल है। एक्चुअल में Semaphore का इस्तेमाल हम operating system टूल्स के रूप में करते हैं और operating system टूल ये इंटर प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन का काम करता है। इसको समझने के लिए हमको दो तीन बातें दिमाग में रखनी है। सबसे पहले हमारे पास process P1, P2 up to Pn है। ये अलग-अलग प्रोसेस हैं और इन प्रोसेस का इंडिपेंडेंट वेरिएबल या जो एक्टिविटी है उस पर हमको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। इंडिपेंडेंट एक्टिविटी तो वो अपना करते रहते हैं। हम बात करेंगे कि ये सारे प्रोसेस अगर किसी कॉमन वेरिएबल या कॉमन फाइल या कॉमन रिसोर्स का इस्तेमाल करना चाहें तो उस उनके बीच सिंक्रोनाइजेशन कैसे हो। प्रोसेसिंग अगर बहुत सारे मल्टीपल प्रोसेसर हों और वो किसी एक कॉमन रिसोर्स को एक्सेस करना चाहें तो इनके बीच सिंक्रोनाइजेशन कैसे एस्टेब्लिश किया जाए। आखिर operating system इस सिंक्रोनाइजेशन को मेंटेन रखने के लिए क्या करता है, तो उसी का सबसे इंपॉर्टेंट टूल है Semaphore. सबसे पहले डेफिनेशन देखिए क्या कहता है कि it is the operating system tools invoked by user processes. ये P1, P2, Pn 2, 3, 4 जितने भी हों processes through the use of system call. अब इस Semaphore को कैसे यूज करेंगे, तो सिस्टम कॉल के थ्रू। सिस्टम कॉल एक सर्विस है operating system की, उसके थ्रू हम यूज करेंगे। Basically it is use for process synchronization. जो डिस्कशन हम, हम कर ही रहे हैं कि हम जब भी बात करते हैं तो इंटर प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन की बात करते हैं। मतलब एक से अधिक प्रोसेस किसी एक कॉमन रिसोर्स, मान लेते हैं हमारे पास रिसोर्स है, ये रिसोर्स फाइल भी हो सकता है, सीपीयू हो सकता है, सबसे आसान है। हमारे पास एक ही सिंगल रिसोर्स है और इसका इस्तेमाल हमें करना है, तो इसके लिए हम Semaphore का इस्तेमाल करेंगे। बेसिकली Semaphore दो तरह के हैं, बाइनरी Semaphore और काउंटिंग Semaphore. यहाँ डिस्कशन हम बाइनरी Semaphore पर करेंगे, काउंटिंग Semaphore के विषय में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो बाइनरी Semaphores की अगर बात हो तो बाइनरी Semaphore कहता है कि ये जो वेरिएबल होगा इनका वैल्यू सिर्फ दो हो सकता है, जीरो और वन। ये नॉन निगेटिव वैल्यू होगा, निगेटिव वैल्यू इसका नहीं हो सकता है और एक से अधिक भी नहीं होगा। हम या तो इसको बाइनरी Semaphore कहने का मतलब ही है कि इसका वैल्यू या तो जीरो होगा या वन होगा। और ये बड़ा इफेक्टिव है इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन सिंक्रोनाइजेशन में। कैसे है जरा सा देखिए। जैसा पिछले प्रॉब्लम में हम लोगों ने क्रिटिकल सेक्शन पर डिस्कशन किया था। क्रिटिकल सेक्शन पर डिस्कशन का मतलब है कि जब भी ये, ये हमारा रिसोर्स क्या है, क्रिटिकल सेक्शन है, क्योंकि इसको तो अलग-अलग रिसोर्स इस प्रोसेस शेयर करेंगे, लेकिन एक ही समय में केवल एक प्रोसेस एक्सेस करना चाहिए, क्योंकि हमने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा था कि अगर हम प्रॉपर वे में सिंक्रोनाइज तरीके से रिसोर्स को एक्सेस ना करें तो वहाँ पर रेस कंडीशन हो सकता है, हमारे वैल्यू चेंज हो सकते हैं, रिजल्ट में कोई गड़बड़ी हो सकती है। एरर, एरर फ्री रिस्पॉन्स के लिए हमको डेटा तो एक्सेस करना है, लेकिन एरर नहीं हो, तो एरर नहीं हो उसके लिए हम यहाँ अभी अब रिसोर्स हम मान रहे हैं। अब देखिए इसको कितना बढ़िया से मैनेज किया गया है ऑपरेटिंग सिस्टम में। सबसे पहले Semaphore एक्चुअल में हमारा एक वेरिएबल है, इंटीजर टाइप का वेरिएबल है, जिसका वैल्यू हम इनिशियल में, अब सी लैंग्वेज में आप समझते हैं अच्छी तरह से, हमने क्या किया है, इंटीजर एक सेम यही है semaphore S equal to one. हमने एक वेरिएबल इंटीजर टाइप का लिया है एस, आप चाहें तो ए बी सी डी कुछ भी ले लें, ये एस रखना जरूरी नहीं है, लेकिन हम चूंकि समझा, समझना चाह रहे हैं तो समझने के लिए सबसे आसान तरीका है कि Semaphore है इसलिए हमने वेरिएबल एस काउंट कर लिया वेरिएबल को, लेकिन ये, ये आप इंडिपेंडेंट है, कोई भी वेरिएबल आप Semaphore की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अब int s equal to one, हमने क्या किया, प्रोसेस का डिक्लेरेशन किया, साथ में इनिशियलाइज भी कर दिया, उसका वैल्यू वन पहले से हम सेट कर दिए। अब इस वैल्यू को जब हम सेट करेंगे तो इस वैल्यू पर क्या-क्या ऑपरेशन हो सकता है जरा सा हम देखने की कोशिश करेंगे। देखिए हमारे पास दो फंक्शन है, हमने दो फंक्शन बना रखे हैं, फंक्शन नंबर वन और ये फंक्शन नंबर टू, ये फंक्शन वन और ये फंक्शन टू। इन दोनों ही फंक्शन की अगर हम बात करें तो ये दोनों फंक्शन क्या है, पहला wait of S, wait function है और दूसरा है सिग्नल। अब इन दोनों को अगर तरीके से हम देखें तो सिग्नल, सिग्नल प्रोसेस को जरा देखिए, void signal int star S, star S मतलब पॉइंटर वेरिएबल है, इसको हमने एड्रेस पास किया है और इस फंक्शन में हम क्या करेंगे, एड्रेस पास करेंगे। आप फंक्शन सी लैंग्वेज में पढ़े हैं, तो हम यहाँ पर जो भी डिक्लेरेशन कर रहे हैं, ये, ये जो फंक्शन हम सिग्नल नाम का फंक्शन बनाए हैं, तो इस फंक्शन में हम क्या कर रहे हैं, इस एस का एड्रेस पास करेंगे। मतलब सीधी सी बात है कि इस एस को हम एक्सेस करना चाह रहे हैं और एस को जब एक्सेस करेंगे तो इसके अंदर हमारा फंक्शन में है क्या, आप देखिए स्टार एस प्लस प्लस, मतलब एक्चुअल में हमने एस का वैल्यू लिया और इसमें एस प्लस वन किया, और तो कोई काम कर ही नहीं रहे हैं यहाँ। तो ये सबसे सिंपल फंक्शन है। Semaphore वेरिएबल को हमको एक्सेस करना है और उसके वैल्यू को वन से इंक्रीमेंट कर देना है। नो प्रॉब्लम, वन से इंक्रीमेंट कर देंगे हम। दूसरा हमारा फंक्शन है वेट। यहां भी वही काम हमने किया है, void wait int star s, यहां भी एस को, उसी एस कॉमन एस को हम एक्सेस करेंगे। लेकिन यहाँ का कोड थोड़ा सा देखिए अलग है। यहाँ पर हमने क्या किया है, while star s is equal, equal to equal to zero और सेमी कॉलन हमने लगाया है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट है star s minus minus, means यहां पर हम क्या कर रहे हैं, s equal to s minus one. ये ऑपरेशन, दो ऑपरेशन हम परफॉर्म कर रहे हैं। एक्चुअल में ये दोनों ही फंक्शन, वेट वो फंक्शन है जो एस के वैल्यू को एक से डाउन करेगा और सिग्नल एक एस के वैल्यू को एक से अप करेगा। दो काम करना है। लेकिन इसमें तो सिंपल हमने एस से अपग्रेड किया, सिग्नल को वन प्लस वन किया है, जबकि यहां पर ऐसा नहीं किया हमने। यहां पर एक वाइल स्टेटमेंट की बात हमने की और वाइल स्टेटमेंट कोई नई बात नहीं है, आप जानते हैं, while condition checking, then enter into while loop, then condition checking. आप इसको इस तरह से समझिए, आप इसके अगर लॉजिक को देखेंगे तो सबसे पहले प्रोग्राम आता है वाइल, यहाँ टेस्ट है, इसके अंदर हम लूप में जाएंगे, यहाँ वाइल का बॉडी होता है, इस बॉडी के बाद पुनः हम लूप में जाएंगे और ये जब तक ट्रू होगा हम इसी लूप में लूप करते रहेंगे और फॉल्स होने के बाद हम इस लूप से बाहर आ जाते हैं। इस लूप की बात करें और यहां से आउट। ये बात समझ में आ रही है आपको? कंडीशन वाइल को हम टेस्ट करेंगे, लूप की बॉडी में जाएंगे, एग्जीक्यूशन करेंगे, फिर से वाइल को टेस्ट करेंगे, फिर से लूप में आएंगे। ये कब तक करेंगे? जब तक ये सही ढंग से काम करता रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है, इस कोड को अगर आप गौर से देखें तो हमने कुछ ज़्यादा नहीं किया, इस बॉडी को यहां से ओमिट कर दिया। यहां कुछ लिखा है नहीं, सेमीकॉलन यहां पे लगा दिया। अब ये क्या होगा, ये कोई वाइल फंक्शन, वाइल लूप की बात ही नहीं कर रहे हैं। हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर अगर बात करें तो हम सिर्फ ये जो वाइल लूप है ये एक ट्रैप की तरह काम करेगा। ट्रैप मतलब हमने फंसा दिया कोई भी प्रोसेस आता है, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो जब तक ये कंडीशन ट्रू होगा वो यहीं पे लूप करता रहेगा, और जब कंडीशन ट्रू की स्थिति में लूप करेगा और फॉल्स की स्थिति में यहाँ से आउट हो जाएगा। बस इतना ही कहानी है और कुछ ज़्यादा नहीं करना है। आप देखें यहाँ पर हमने एस का वैल्यू लाया, एस को हमने टेस्ट किया, S is equal to equal to zero. यदि अगर जीरो है, ट्रू है, अगर ट्रू है तो यहीं पे लूप करते रहिए, जब तक ये जीरो होगा तब तक आप इस लूप से बाहर नहीं जा सकते। और यही इसका मेन खासियत है, यहीं पे हम ट्रैप कर रहे हैं, यहीं रोक रहे हैं। जब भी कोई प्रोसेस आएगा सबसे पहले अगर इसको रन करेगा तो जब तक ये जीरो होगा तब तक वो आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि ये ट्रू है और ट्रू है तो वो लूप में वेट करता रहेगा, तब तक वेट करेगा जब ये इसका वैल्यू चेंज ना हो। इसका वैल्यू चेंज कौन करेगा? सिग्नल करेगा, ये तो कर नहीं सकता। और यदि ये फॉल्स है तो हम इसका वैल्यू वन करेंगे। अब जरा देखिए कि ये जो वैल्यू है, ये दो फंक्शन है, इन्हीं दोनों फंक्शन को हम क्रिटिकल सेक्शन प्रॉब्लम के सॉल्यूशन में इस्तेमाल करते हैं। कितना बढ़िया व्यवस्था बनाया गया है कि हमने यहाँ पर देखिए क्रिटिकल सेक्शन यहाँ भी हमने बना रखा है, ये हमारा क्रिटिकल सेक्शन प्रॉब्लम है। और इस प्रॉब्लम पर सबसे पहला फंक्शन वन ये है हमारा, और यहाँ पर देखिए आप फंक्शन टू का इस्तेमाल हमने किया है, ये हमारा फंक्शन टू है। आप इसको चाहें तो ऐसे लिख लें। तो फंक्शन वन टू को हम कॉल नहीं कर रहे हैं, फंक्शन के नाम से सिग्नल और वेट फंक्शन है। तो फंक्शन वेट या सिग्नल जो है इसमें हम पास क्या कर रहे हैं, एड्रेस ऑफ एस। स्वाभाविक है कि जब एड्रेस हम यहाँ देंगे तो एड्रेस पर आएगा एक्सेस, वैल्यू को कॉल करेगा, कॉल करेगा। तो अब देखिए हमारा प्रॉब्लम तो यहाँ से चल रहा है, प्रोसेस इंडिपेंडेंट प्रोसेस यहाँ चल रहा होगा, हमें नहीं पता यहाँ पर P1, P2, उसकी बात हम अभी नहीं कर रहे हैं, उसमें कंफ्यूजन होगा, उसके विषय में आप नहीं सोचे। आप सोचे कि ये सारे प्रोसेस यहाँ पर आए, हमने क्या किया, एक लूप बना दिया। लूप क्या बनाया, एक क्यू बना दिया, सब लोग आए, बारी बारी से आते जाइए, अगर रिसोर्स की जरूरत है तो आप पहले क्यू लगा लीजिए। क्यू में आए, क्यू नंबर वन में पहले मान लेते हैं हमने यहाँ P1 को चांस दिया, P1 पहले आया था, पहले वो आया रिसोर्स को एक्सेस करने के लिए। अभी स्थिति क्या है, हमने इनिशियलाइज किया queue S equal to one, S का वैल्यू क्या है अभी वन है, वन है। आगे हम बढ़े, हम जब यहाँ पे आए तो हमने क्या किया, वेट ऑफ एस फंक्शन को कॉल किया। वेट कहाँ है, यहाँ पे है। वेट ऑफ एस में आए, एस का वैल्यू अभी क्या है, वन है। While S is equal to zero, कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है? अभी तो फॉल्स है। फॉल्स है तो लूप से आगे बढ़ गए हम। नेक्स्ट स्टेप में क्या किए, एस माइनस माइनस, अब ये ऑपरेशन देखिए परफॉर्म होगा और यहाँ का वैल्यू हमने क्या कर दिया, जीरो किया, फंक्शन का काम खत्म। हम यहाँ से आ गए क्रिटिकल सेक्शन में। चूंकि Semaphore का वैल्यू वन था, हमने उसको जीरो किया, पहले टेस्ट किया कि कहीं पहले से जीरो तो नहीं है, नॉन नेगेटिव नीचे तो जा नहीं सकता। एक से हम इंक्रीमेंट करेंगे या एक से डिक्रीमेंट करेंगे, क्योंकि हमारा स्टेटमेंट तो वही है। वन था, हमने जीरो किया, हम क्रिटिकल सेक्शन में आ गए। अब ये प्रोसेस पी वन की बात हो रही है। आप जरा देखिए, अभी पी टू को रिक्वायरमेंट है, पी थ्री को रिक्वायरमेंट हो सकता है, पी फोर को रिक्वायरमेंट हो सकता है। इसमें से कोई भी प्रोसेस इस रिसोर्स को एक्सेस करना चाहता है, लेकिन पी वन चूंकि क्रिटिकल सेक्शन में आ चुका है, तो अब थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हम करेंगे। हम क्या करेंगे, इसको कॉन्टेक्स्ट स्विच किए। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का मतलब आप समझ रहे हैं, इनको हम रनिंग से रेडी क्यू में भेज दिए। पी वन यहाँ आया था, प्रोसेस मान लेते हैं इनिशियल स्टेट है, पी वन यहाँ से ये आ गए थे, अब यहाँ पर आ गया पी टू, अब पी थ्री हुए, यहाँ पर पी वन है। तो अब हम इनको जब वापस भेजेंगे तो अब पी वन यहाँ पे आ जाएंगे, जैसा कि हम जानते हैं। तो यहाँ पर जब ये पी वन वापस गया और यहाँ पर पी टू हमारा मूव किया, तो क्या पी टू यहाँ पे आ सकता है? क्रिटिकल रीजन में हम हैं, क्रिटिकल सेक्शन में हम काम कर रहे हैं, रिसोर्स को एक समय में केवल और केवल एक ही पर्सन इस्तेमाल कर सकता है। अब देखना यह है कि जब P1 यहाँ क्रिटिकल सेक्शन में आ चुका है तो क्या P2 को की एंट्री होगी, क्योंकि व्यवस्था तो वही है। फिर यहाँ पर आए int s equal to zero, ये पहले से डिफाइंड है क्योंकि हमने चेंज कर दिया वैल्यू। ये आए यहाँ से वेट फंक्शन को कॉल किए, इंट एस, यहाँ while s is equal to equal to zero, ये फंक्शन अभी क्या होगा P2 के लिए, P2 आया तो ये ट्रू है, P1 जब आया था तो ये फॉल्स था, तो चले गए, इसका वैल्यू को जीरो किए, जीरो करके यहाँ आ गए। अब हमने कॉन्टेक्स्ट स्विच कर दिया, इनको पीछे ले गए और P2 को भेज दिया। P2 आकर के यहाँ पे जब पहुंचा तो ये कंडीशन ट्रू है, वो यहीं पर काम करता है ट्रैप। अब ये फंस गए, ये तब तक अंदर नहीं आ सकते हैं जब तक ये कोई इस जीरो को वन ना कर दे।
इस जीरो को वन कौन करेगा? जो इस प्रोग्राम में होगा। क्रिटिकल सेक्शन में अब इसके बाद क्या होगा, बाकी लोग भी आएंगे, वो फंसेंगे, वो देखेंगे ट्रू है, अभी वेट कीजिए, अभी हमको नहीं मिल सकता रिसोर्स। फिर लास्ट में यहां से फिर P1 को मौका मिला, P1 आया, P1 तो ऑलरेडी क्रिटिकल सेक्शन में था, क्रिटिकल सेक्शन से प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया, रिसोर्स को यूटिलाइज किया, वो आगे बढ़े, आगे बढ़े तो signal of S, signal of signal function को कॉल किए। सिग्नल ऑफ एस को जब हम कॉल किए तो ये तो सिंपली आए और एस को एस प्लस वन करके चले गए। इन्होंने क्या किया, एस को पुनः जीरो से वन कर दिए, क्योंकि इनका काम खत्म हो गया। फिर वो अपने प्राइवेट सेक्शन में, रिमाइंडर सेक्शन में चले गए, उससे हमको कोई दिक्कत नहीं है, वो अपना काम तो कर ही सकता है। लेकिन अभी जब हम इससे बाहर निकले तो हमारे पास यहाँ समस्या था P2 का, जो P2 आना तो चाहता था लेकिन ये कंडीशन ट्रू था इसलिए वो नहीं आ पा रहा था। तो हमने क्या किया, इस अब यहाँ पर अब स्थिति में बदलाव हो गया है। इस फंक्शन कॉल के बाद जब क्रिटिकल सेक्शन से P1 बाहर गया तो ये फ्री हो गया एरिया, फ्री हुआ तो वो कॉल किए सिग्नल, सिग्नल ने उसको जीरो को वन कर दिया। क्या अब P2 जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है, क्योंकि अब ये कंडीशन हो जाएगा false, S is equal to zero, यहां पर वैल्यू है वन, कंडीशन फॉल्स, एस का वैल्यू फिर उसने भी जीरो किया, अब एस का वैल्यू वन से क्या हो गया, जीरो। लेकिन ये कौन सा कर रहा अभी, ये P to, P2 ने चेंज किया, क्योंकि P2 जाना चाहता था। P2 आया, वेट फंक्शन को कॉल किया, जीरो जीरो किया, क्रिटिकल सेक्शन में चला गया, गया प्रोसेस काम किया। क्या अगर अब P3 अगर यहां आ जाए, क्या P3 अंदर जा रहा है? P3 भी आएगा तो S का वैल्यू पहले से जीरो है, वो यहाँ आए, वेट स्टेटमेंट को कॉल किए, वेट फंक्शन को, वेट फंक्शन बोलता है कि S is equal to zero, already zero है, अब ये P3 के लिए ट्रू होगा। कोई भी प्रोसेस जो इस क्रिटिकल सेक्शन में आना चाहेगा उनको वेट फंक्शन को कॉल करना होगा। वेट फंक्शन ही डिसाइड करेगा कि आप जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। अगर आप जा सकते हैं तो निश्चित रूप से ये स्टेटमेंट फॉल्स होना चाहिए। और फॉल्स क्या होगा, एस का वैल्यू जीरो से वन होगा, वन से जीरो होगा, सिर्फ दो ही वैल्यू हम ले सकते हैं क्योंकि वन से हमने स्टार्ट किया और जब भी कोई फंक्शन कॉल करता है तो उसको अगर वेट करता है तो माइनस वन कर देता है तो जीरो हो जाता है, और जब वो बाहर निकलता है तो जीरो वन को प्लस वन कर देता है। और इन्हीं ज़ीरो वन प्लस वन के चक्कर में ये प्रोसेस एग्जीक्यूट होगा। लेकिन क्रिटिकल सेक्शन में अब देखिए सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम में हमारे पास तीन तरह के कंडीशन है, वो हमने पहले से लिख रखा है ताकि आपको दिक्कत ना हो, इसको आप गौर से देख लें। हमने आपको बताया था कि इंटर प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के लिए कोई भी व्यवस्था आप करें, आपके पास ये तीन जो कंडीशन है ये तीनों फुलफिल होने चाहिए। म्यूचुअल एक्सक्लूजन, म्यूचुअल एक्सक्लूजन क्या कहता है कि क्रिटिकल रीजन में एक समय में केवल और केवल एक ही प्रोसेस इंटर करेगा, दूसरे प्रोसेस की एंट्री बैन होगी। वो काम हमने यहाँ करके देखा। ये हमारा जो फंक्शन है, ये दोनों ही फंक्शन, ये एंट्री सेक्शन पर हमने वेट को परफॉर्म किया है और एग्जिट सेक्शन में सिग्नल को कॉल किया है। तो ये तो इंश्योर हो गया कि एक समय में सिर्फ और सिर्फ एक प्रोसेस जा सकता है। कौन सा प्रोसेस जाएगा, जो इंटरेस्टेड होगा वो जाएगा। और जो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बात हम कर रहे हैं, मतलब जो पहले इंटरेस्ट इंटरेस्टेड होगा वो जाएगा। एक बार कोई भी प्रोसेस इंटर कर गया, यहाँ पर एंट्री में हमने कोई रोक नहीं लगाया है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व का कॉन्सेप्ट है। पहले जो आया वो पहले एग्जीक्यूट करेगा, रिसोर्स को यूटिलाइज करेगा। और एक बार क्रिटिकल रीजन में कोई भी प्रोसेस इंटर हो गया, दूसरे की एंट्री को हमने कर दिया बैन। ये है म्यूचुअल म्यूचुअल एक्सक्लूजन, ये व्यवस्था हमारा काम कर रहा है। दूसरा है प्रोग्रेस। प्रोग्रेस क्या कहता है? प्रोग्रेस का मतलब है कि कोई भी प्रोसेस जो यहां पे आ रहा है, मान लेते हैं हमारे अभी P2 की बात हम कर रहे हैं, P2 अंदर में है, P2 अंदर से बाहर गया, सिग्नल को कॉल किया, उसने Semaphore को किया वन। अब कोई दूसरा प्रोसेस आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, जिस, जिसकी मर्जी है, जिसको रिक्वायरमेंट होगा वो आ सकता है। अगर एक से अधिक है तो हमने क्यू बना रखा है, P2 के बाद P3 आएगा, P4 आएगा। लेकिन एक बार निकलने के बाद क्या P1 फिर से आ सकता है? वो भी आ सकता है। मतलब जितने भी प्रोसेस हैं उसमें से कोई भी आ सकता है। प्रोग्रेस क्या कहता है कि अगर हमारा क्रिटिकल सेक्शन खाली हो, वहां फ्री हो, कोई भी प्रोसेस नहीं हो, तो जो भी प्रोसेस आना चाहे वो आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। किसी पर डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। हम ऐसा नहीं कह सकते कि देखिए भाई फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व था, P2 के बाद P3 का नंबर है तो P3 जाएगा, ऐसा नहीं कर सकते आप, प्रायोरिटी सेट नहीं कर सकते, ऑर्डर सेट नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है P3 को जाना ही नहीं हो।
P3 process आया है, अगर वो यहाँ अवेलेबल है तो दूसरे पर डिपेंडेंट हमारा सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। P3 को नहीं जाना तो नहीं जाएगा, P4 को जाना P4 inter करेगा, PN को जाना PN inter करेगा। एन नंबर ऑफ प्रोसेसर में कोई भी प्रोसेसर अगर क्रिटिकल सेक्शन का रिक्वायरमेंट है, रिसोर्स का यूटिलाइजेशन चाहता है और रिसोर्स यूनिक है और एक समय में म्यूचुअल एक्सक्लूसिव मैनर, मैनर में इस्तेमाल करना है, तो उस रिसोर्स का यूज हम करेंगे, हर प्रोसेस को मौका देंगे। तो हमने म्यूचुअल एक्सक्लूजन को भी इंश्योर किया और प्रोग्रेस को भी इंश्योर किया। जो जाना चाहता है वो जाएगा, कोई ऑर्डर की बात नहीं है, किसी की का नंबर की बात नहीं है। दूसरा, किसी दूसरे पर डिपेंडेंसी नहीं है, जिसकी मर्जी होगी वो जाएगा, और कितनी बार जाएगा, जितनी बार मर्जी होगी जाएगा। अगर हम यहाँ पर P2 निकलता है, फिर से कोई भी प्रोसेस इंटरेस्टेड नहीं है, P2 को फिर से जरूरत है कि नहीं हम फिर से जाना चाहते हैं, जाइए, जितनी बार जाना है जाइए। एक प्रोसेस अगर हमारे पास क्रिटिकल सेक्शन फ्री है, रिसोर्स फ्री है, तो जितनी बार सिंगल प्रोसेस को जरूरत है वो 10 बार जा सकता है। बाकी प्रोसेसर अगर एक साथ कंपटीशन में आते हैं तो ऑर्डर फिक्स कर दिया, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, उनको मौका देंगे, हम सबको मौका देंगे। लेकिन ये चूंकि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला कंडीशन है और यहाँ पर बाउंडेड वेटिंग का कॉन्सेप्ट जो है उसमें हमको समस्या होती है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर व्यवस्था करें, अगर इस ऑर्डर को हम अवॉइड कर दें, क्यू का मैनेजमेंट नहीं करें, तब तो रैंडमली कोई भी प्रोसेस आ सकता जा सकता है। तो ऐसा हो सकता है बाइनरी Semaphore के केस में कि एक ही प्रोसेस निकलता है, फिर से वो आता है, फिर से निकल के आता है, फिर से निकल के आता है। बहुत सारे अगर प्रोसेस हो तो कोई कोई प्रोसेस ऐसा हो सकता है जिसको मौका नहीं मिले। अगर प्रायोरिटी की हम बात कर दें, इसमें अगर फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के साथ प्रायोरिटी हम सेट कर दें तब मुश्किल हो जाएगी। प्रायोरिटी के स्टेज में कोई लोअर प्रायोरिटी के ऑर्डर को हो सकता है चांस नहीं मिले, और हो सकता है मिल जाए, अगर फ्री है, कोई नहीं जाना चाहता तो जाइए। लेकिन अगर रिसोर्स का बहुत ज़्यादा यूटिलाइजेशन है तो हो सकता है एक ही प्रोसेस चार बार जाए, किसी को दो बार मौका मिला, किसी को एक बार भी मौका नहीं मिला। लेकिन ये मैंडेटरी क्राइटेरिया हमारा नहीं है, ऑप्शनल क्राइटेरिया बाउंडेड वेटिंग, कि अगर कोई डिमांड करता है कि निश्चित टाइम फ्रेम में हम उसको सर्विस दे पाएंगे, ये इंश्योर बाइनरी Semaphore नहीं करता। लेकिन ये परफेक्ट सॉल्यूशन है, ये परफेक्ट प्रोविजन है कि एक सिंगल वेरिएबल के इस्तेमाल से आप क्रिटिकल सेक्शन में उत्पन्न होने वाले सिंक्रोनाइजेशन के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपने बनाया, और ये सॉल्यूशन बड़ा ही इफेक्टिव है, operating system में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाएगा।
तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हमने Semaphore के विषय में जानने की कोशिश की और अब आज का डिस्कशन हमने बाइनरी Semaphore पर रखा है। अगले डिस्कशन में हम काउंटिंग Semaphore की बात करेंगे कि यदि हमारे पास रिसोर्स अधिक हो, यहाँ तो एक रिसोर्स की बात हो रही है, अगर हमारे पास एक ही टाइप के दो तीन चार रिसोर्स हो तो रिसोर्स कितना हो सकते हैं, जितना ज़रूरत है उतना रिसोर्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर एक से अधिक रिसोर्स हैं हमारे पास, तब इस सॉल्यूशन से हम नहीं जाएंगे, तब हम काउंटिंग Semaphore की बात करेंगे। और प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के समस्याएं भी अलग-अलग हैं। आप देखेंगे प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन में जैसे स्लीपिंग बार्बर प्रॉब्लम है, एक बहुत ही पॉपुलर है reader writer problem, producer consumer का प्रॉब्लम है, डाइनिंग फिलोसफर प्रॉब्लम है। इनके लॉजिक पर आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सारे प्रॉब्लम बिल्कुल पार्टिकुलर और यूनिक टाइप के हैं, सबका अलग-अलग कंडीशन है, अलग-अलग रिक्वायरमेंट है प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन का। भले ही रिसोर्स को शेयर करेंगे, लेकिन रिसोर्स को शेयर करने का जो तरीका है वो रियल लाइफ में जब हम देखते हैं तो ये अलग-अलग कैटेगरी के प्रॉब्लम है और इन प्रॉब्लम के विषय में अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे, ताकि हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या हम Semaphore के द्वारा उस तरह के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ला सकते हैं, कर सकते हैं। Semaphore बहुत ही पावरफुल टेक्निक है जो इंटर प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और इसको जानने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। आप इसको समझने की कोशिश करेंगे। अगर इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, जिस पर आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। और आपको इतनी बात तो याद रखनी है, ये पॉइंट जितने भी हैं, चाहे Semaphore के डेफिनेशन की बात हो, टाइप की बात हो, बाइनरी और काउंटिंग Semaphore की बात हो, और ये तीनों प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन के कंडीशन जो है, जो खासकर म्यूचुअल एक्सक्लूजन ऑफ प्रोग्रेस जो प्राइमरी क्राइटेरिया है वो फुलफिल होना ही चाहिए, मैंडेटरी है। और ये ऑप्शनल है बाउंडेड वेटिंग। अगर इस, इसको इंश्योर करते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये दोनों तो होने ही चाहिए आपके सॉल्यूशन में। अगर ऐसा आप प्रोविजन नहीं कर पाते हैं तो उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन का कोई मतलब नहीं बनता है। तो आज के वीडियो में Semaphore के डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। वीडियो देखते रहिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और आगे जो भी मदद होगा हम आगे करेंगे, आगे और भी वीडियो बनाएंगे। और आज के वीडियो को यहीं विराम देते हैं, यहीं रोकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।